हे एवरीवन, अगर आप अपने एमएससी प्रोग्राम में IISER Thiruvananthapuram में जाना चाह रहे हैं तो आपके पास एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आपने गेट नहीं भी क्वालिफाई किया है और आपका गेट में मान लीजिए अच्छा स्कोर नहीं भी आया है, उसके ज़रिए भी, उसके बिना भी आप क्या कर सकते हैं, IISER TVM में जा सकते हैं। इसका एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज हो चुका है, जहाँ पे आपको ग्रेजुएशन होना चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन में अगर आपके सिक्सटी परसेंट है, अगर आप जनरल कैंडिडेट है और OBC SC ST candidate के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट यहाँ पे होने चाहिए ग्रेजुएशन में, तो आप IISER TVM का फॉर्म भर सकते हैं एमएससी के लिए। इसका खुद का टेस्ट होगा, इंस्टीट्यूट अपना टेस्ट कंडक्ट कराएगा, फिर उसके बाद आपके शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट का इंटरव्यू होगा। दो तरीके से आप एमएससी प्रोग्राम में जा सकते हैं। यहाँ पे इंटीग्रेटेड पीएचडी है ना, ये केवल एमएससी प्रोग्राम है, इंटीग्रेटेड पीएचडी नहीं है। यहाँ पे आपको कोई फेलोशिप नहीं मिलेगी एमएससी करने के लिए। इंटीग्रेटेड पीएचडी वाले जो जाएंगे उनको फेलोशिप मिलेगी, उसके लिए आपका JAM या जेस्ट क्वालिफाई होना चाहिए। बट अगर आप एमएससी करना चाह रहे हैं IISER TVM से, तो आपको किसी भी तरीके का JAM जेस्ट का स्कोर कार्ड नहीं चाहिए। केवल फॉर्म फिल करिए, एग्जाम की प्रिपरेशन करिए IISER का, तो अपने आप वहाँ से क्या होगा, आप जो एग्जाम है उसको दे सकते हैं और उसके बाद आपको सिलेक्शन अगर आपका हो गया तो इंटरव्यू होगा, ठीक है, फिर आप एमएससी कर सकते हैं। इसकी जो एप्लीकेशन डेट है वो फर्स्ट मई से लेकर थर्टी वन मई तक है और जून के मंथ में इसका जो होगा पेपर होगा और जू, जुलाई के मंथ में यहाँ पे ऑनलाइन आपका इंटरव्यू होगा, जैसे भी इंटरव्यू होने वाला है, फिर आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा। इसकी फ़ी की अगर बात करें तो जनरल कैंडिडेट के लिए जो है वो फ़ी वन थाउजेंड रुपये है, बाकियों के लिए I think six thousand six hundred rupees, sorry one thousand रुपये फ़ी है जनरल कैंडिडेट के लिए एप्लीकेशन फ़ी, और बाकियों के लिए है six hundred rupee S C S T O B C वालों के लिए। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है मुझे लगता है। कोर सब्जेक्ट से आप भरिए, मैथ्स के लिए ये है, फिजिक्स के लिए है, केमिस्ट्री के लिए है, बायोलॉजिकल साइंस के लिए है, डेटा साइंस के लिए भी है, है ना। तो बहुत सारे प्रोग्राम्स यहाँ पे एमएस के अंदर आ रहे हैं। तो कोई भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं मुझसे, और आप पहली बार अगर चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो है चैनल पे मिलते रहे। Take care, God bless you all.